Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
लगभग 2019 की बात है, महीना मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, शायद नवंबर का रहा है, नवंबर का ही था, 8 नवंबर। मीटिंग संगठनों को बुलाने की की थी। वो मेहनत कर रहे थे इस बात के लिए कि संगठन सारे के सारे इकट्ठे हो जाएं। शुरू में हमें एक भिक्षु ने बताया जो रजिस्टर्ड संगठन है वो 10,000 है, तो हम 10,000 ही मान के चलते थे। पर जब हम नागपुर गए और वहां bamcef की मीटिंग में bamcef के अध्यक्ष ने बताया, बोरकर वाले ग्रुप की bamcef, 29 लाख संगठन है, टोटल 31 लाख संगठन है और 4 लाख एक्टिवेट हैं जो हमारे हैं। तब से हमें उनकी फिगर के ऊपर हम बात करते हैं कि 29 लाख संगठन है जो टोटल है और 4 लाख संगठन है जो एक्टिवेट है। संगठनों को इकट्ठा करने का हमारा जो मकसद था और जो हमारा पर्पस था वो ये था कि भाई हमारे पैसे अलग-अलग जाते हैं, हमारी रैलियां अलग-अलग होती हैं, हमारी ताकत अलग-अलग जाती है, हमारे धम्म के जो गुरु हैं वो अलग-अलग हैं, जो हमारे बुद्ध विहार हैं वो अलग-अलग हैं, जो हमारे संतों के आश्रम हैं, मठ हैं वो अलग-अलग हैं, जो हमारे संतों के अनुयायी हैं वो अलग-अलग हैं, जो हमारे राजनीतिक दल हैं वो अलग-अलग हैं, जो हमारे इंटेलेक्चुअल लोग हैं वो अलग-अलग हैं। सभी ने कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ संगठन बना रखा है। एक एक कॉलेज में दो-दो हैं, एक एक यूनिवर्सिटी में चार-चार संगठन हैं, लाइन लगी पड़ी है। सब एक दूसरे से ईगो, ईर्ष्या, जलन, वो सब खत्म होना चाहिए, वरना हम बचेंगे नहीं। ये एक साधारण सी बात है जो एक साधारण आदमी सोच सकता है। इसके लिए कोई पीएचडी करने की जरूरत नहीं है कि सारे के सारे संगठन इकट्ठे आएंगे तो हमें फायदा होगा। ये किसी से भी सड़क चलते रिक्शे वाले से भी पूछ लोगे कि भाई रिक्शे वालों, अगर तुम सब साथ रहोगे तो क्या स्कूटर वाला तुम्हारी पिटाई कर सकता है? तो कहेगा कि हम साथ रखते हैं तो हम तो खुद स्कूटर वाले को पीटेंगे, हम तो कार वाले को पीट देंगे, हम तो बस वाले को पीट देंगे। इसी बात पे बहुत पहले से, यानी 2019 को तो हमने इकट्ठा किया, उससे पहले हम बहुत मीटिंग में जाते रहे, उससे पहले मार पिटाइयां भी हुई हैं खूब, हमने क्या बोलते हैं लोगों की जलील जो जलालत हरकत हैं, जो बदतमीजियां, वो खूब सही हैं। क्योंकि ये बात जब हम कहते हैं कि भाई सारे इकट्ठे हो जाओ, तो आज तक की हिस्ट्री में भी हमको किसी भी साधारण आदमी ने या चंदा देने वाले ने या झंडा उठाने वाले ने या बैनर उठाने वाले ने या दरी उठाने वाले ने या जयकारा लगाने वाले ने कभी कुछ नहीं कहा। उन्होंने हमारा सपोर्ट कहा, उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक कह रहे हो, यही हमारे दिल की इच्छा है, पर जो चंदा लेता है, जिसका झंडा है, जिसकी कंपनी है, जिसका संगठन है, जो मालिक है, जो पदाधिकारी है, जो प्रधान बना हुआ है, उसने हमारा विरोध किया। <coughs> जिस भी मंच पे जाके मैंने ये बात कही, उन्होंने उसी मंच से मेरे कपड़े पीछे से खील लिए और एक एक दो जगह तो मेरी पिटाई भी हुई है। पर जिद नहीं छोड़ी हमने किसी भी हालत में, क्योंकि काम यही करना, जान तो इसी से बचेगी। इसलिए मंचों पे लोगों ने बुलाना छोड़ दिया, मैंने जाना छोड़ दिया, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं, पर देखते रहते। पर जब मुसीबत आती है तो सही बात समझ में आती है तो सही बात तो समझ में आने लगी और तेज़ी से आने लगी, इतनी तेज़ी से आने लगी कि सोच से परे है कि हम तेज़ी से इकट्ठे हुए हैं। तो ये सारी की सारी बातें वहाँ चली। तो वहाँ आठ नवंबर को 2019 को एक लिखित में डॉक्यूमेंट, जो डॉक्यूमेंट है समण समाज की तरफ़ से साइन किया गया लोगों ने और समण समाज के लोगों ने। उसमें bamcef जो एक ग्रुप है उसके भी तीन चार लोग थे, पर वो इसलिए नहीं जुड़े कि लोगों को इकट्ठा करना है, संगठनों को इकट्ठा करना है। वो इसलिए जुड़े कि संगठन इकट्ठे होंगे तो हमारे अंडर आ जाएँगे, हमारे नीचे आ जाएँगे। और वहाँ जितने भी संगठन आए वो सब इकट्ठे होने के मन से नहीं आए। तो उस परिपत्र में हमने ये आगे के लिए लिखा था कि अगर 14 अप्रैल 2020 तक इकट्ठे नहीं हुए तो हम फिर लोगों के पास जाएँगे, हम संगठनों के पास नहीं जाएँगे। पर 2020 में कोविड आ गया, कोविड बड़ा बुरा फैला और 2021 में भी कोविड रहा। इसलिए 2020 में कोई वहाँ पार्लियामेंट के ऊपर कोई बात नहीं हो पाई, सब अलग अलग रहे। पर 2021 में पोर्टल पे बात होने लगी, अचानक होने लगी, ऐसे ही सब लोगों से बातचीत होने लगी। तो संगठन भी आए यहाँ और लोग भी आए। तो संगठन विरोध में आए और लोग सपोर्ट में आए। यानी संगठन के जितने पदाधिकारी हैं वो सारे पदाधिकारी ये मना नहीं कर पाए कि हमको इकट्ठा नहीं होना चाहिए, पर वो इकट्ठे नहीं हुए। और जो लोग आए और जो अच्छे लोग आए वो सारे के सारे इकट्ठे होने के लिए आए। पर शुरू के समय सभी तरह के लोग इसमें आए और जो सभी तरह के लोग आए उसमें दो तरह का बाद में वर्गीकरण हो गया। एक तो वो लोग जिन्होंने ये कसम खा ली कि हमें इकट्ठा होना है, चंदा कभी नहीं देना है ना लेना है, जाति का ना अभ्यास करना है ना जाति की बात करनी है, केवल संघ संघ में रहना है और संघ के अलावा कहीं नहीं जाना, चाहे कुछ हो जाए, चाहे कोई कुछ भी कहे। और पद प्रतिष्ठा मंच माला हमें नहीं चाहिए, हम ज़मीन पे बैठेंगे, हमको ऊपर नहीं बैठना। और पंजीकरण रजिस्ट्रेशन कभी नहीं कराएँगे, इसका कोई मालिक नहीं बनाएँगे। और जो संघ कहेगा, जो संघ पारित करेगा, वो बात हम सब मानेंगे। और संघ कभी राजनीति में नहीं जाएगा, ना ही इसको जाने देंगे। और संघ में जो घात करेगा, संघ को जो नुकसान करेगा, संघ को जो तोड़ेगा, उसकी संघ में कभी वापसी नहीं। और ये नियम हम कभी बदलेंगे नहीं। इसके अलावा संघ सेवा के नियम आ रहे हैं धीरे धीरे, और भी मॉरल ड्यूटी के नियम आ रहे हैं धीरे धीरे।
पर जब यहाँ लोग आने शुरू हुए तब तक ये गोल्डन नियम नहीं बने थे, क्योंकि ये गोल्डन नियम हम सबने मिलके बनाए हैं, पुराने समण संघ के नियमों को फिल्टर करके, छांट के, कुछ उसमें जोड़ के, कुछ घटा के, बाकायदा एक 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 समस्या पे हम बात करते रहे, सबके यहाँ लोग मनाते रहे और फिर इसको हाउस में पास कराते रहे। तो सबका ये पूरे संघ के नियम हैं और पुराने संघ के नियम से ये मैच करते हैं। तो जो लोग यहाँ आते गए आते गए और जिनका आज के जो दस नियम हैं उनमें यकीन नहीं था, उन लोगों को बड़ी दिक्कत हुई। उनको दिक्कत हुई पर वो दिक्कत बताए ना। ये ठीक ऐसे है जैसे पेट में मरोड़ उठ रहा है और टॉयलेट जाना है और टॉयलेट कहीं आसपास नहीं है और शर्म के बारे में बता नहीं रहा है और पीछे से हवा निकाल रहा है बदबूदार, तो बता नहीं रहा, शर्म आ रही है टॉयलेट को बताने में कि भाई ये ऐसी है। ये उनकी हालत हो गई। क्यों हालत हो गई? क्योंकि मन में कुछ और है और यहाँ कुछ और हो रहा है तो दिन दिक्कत होती है। किसी आदमी के मन में ऐसा है कि मैं अपने दोस्त का मोबाइल चुराऊं, तो उसका निगाह, उसकी दिमाग चुराई उसकी मोबाइल में रहता है कि कब ये दोस्त कहीं जाए, बैठे, मोबाइल छोड़े और मैं इसका लेके भागूं। वैसे ही जिनके दिमाग कहीं और चल रहे थे उनके यहाँ गोल्डन रूल में दिमाग लगे ही नहीं। उन्हें ये गोल्डन रूल काले सांप के जहर जैसे डसने लगे, क्योंकि किसी का अगर मन रहा होगा कि वो इसमें चंदा ले या पैसा इकट्ठा करे या कोई बैंक खोले या कोई रजिस्ट्रेशन का money ले या पर्ची काटने का जो धंधा है, पर्ची काटने का धंधा मतलब बहुत सारे लोग हैं जिनका ये रोजगार है कि साल में तीन चार वो कार्यक्रम करते हैं, पर्ची लेते हैं और हमेशा जेब में रखते हैं और जो आसामी मिली दिन में सोच के जाते हैं कि आज उसको काटेंगे, आज उसको काटेंगे, सुबह ऑफिस जाने से पहले और शाम को ऑफिस आने से पहले वो काट लेते हैं, कुछ ऑफिस में काट लेते हैं। तो वो या चिट फंड का काम है या एलआईसी का काम है या बैंक का जो म्यूचुअल फंड वगैरह बेचने का काम है या जो और एलएमएल वाली जो मल्टी लेवल मार्केटिंग जो सिस्टम है वो है, या <laughs> एजेंट बनने का है या माल बेचने का है, वो सारी चीजें यहाँ बैन हो गई कि भाई आप समण संघ के अंदर रहकर, संगी रहकर ये काम नहीं कर सकते। तो उनको घुटन होने लगी, उनको परेशानी होने लगी, पर कह नहीं पा रहे किसी से भी, कहें कैसे, क्योंकि कहेंगे तो संघ के खिलाफ हो जाएगा, तो लोगों को पता चल जाएगा कि इसके मन में कुछ और है, ये संगी नहीं है। तो यहाँ उन लोगों के पेट में दर्द होने लगा जिनको मंच चाहिए, जिनको माला चाहिए, जिनको भाषण चाहिए, क्योंकि इस इन गोल्डन दस रूल में भाषण का रूल नहीं है। भाषण का रूल इस एक तारीख को पास हुआ है कि अब यहाँ भाषण भी नहीं चलेंगे। तो जो भाषणबाज हैं उनके लिए रिस्ट्रिक्शन लगा दी। क्या रिस्ट्रिक्शन लगा दी संघ ने भाई संघ का काम है जुड़ने का, जोड़ने का। आपने अगर किसी बहुत बड़ी सभा में कुछ कहना है तो आप सिर्फ़ जुड़ने जोड़ने के बारे में कह सकते हो। और अगर वहाँ पर टाइम की लिमिट है और लोग ज़्यादा हैं तो आपके काम के आधार पर आपको कॉल किया जाएगा। आपकी पोजीशन, आपका पैसा, आपका पद, आपका रुतबा, आपकी शिक्षा, आपकी डॉक्टरेट, इसके ऊपर नहीं किया जाएगा। आपने काम कितना किया संघ में, ये जो मिनट टू मिनट कमेटी है वो तय करेगी, पर आपका राइट मारा नहीं जाएगा। जितना अगर आपने काम किया उतना राइट आपको संघ देगा, ज़्यादा भी देगा, पर आप बिना काम करे राइट मांगो, नहीं मिलेगा, किसी हालत में नहीं मिलेगा। चाहे आपकी पोजीशन कुछ भी है, चाहे आप कुछ भी हैं, कुछ भी हैं, चाहे आप, नहीं मिल सकता। संघ सबके लिए बराबर है। यहाँ कोई वीआईपी, आईपी, वीवीआईपी कोई कल्चर नहीं होती यहाँ। यहाँ कोई पतली गली नहीं है, यहाँ सिर्फ़ एक गली है, उसी में से सबको जाना है। तो उन लोगों को परेशानी होने लगी जो इसके मालिक बनना चाहते हैं। कई बार कोशिश भी की कि इसके मालिक बन जाएँ। कुछ लोगों ने मालिक ढूँढने की कोशिश की, तो ना तो मालिक मिला कोई, वो तो मिले, और ना ही वो मालिक बने, क्योंकि मालिक बनने का यहाँ कोई कॉलम है नहीं, तो उनको दिक्कत हुई। और बहुत ज्यादा दिक्कत उनको हुई जिनको राजनीति में जाना है, उनके तो अरमान ही मर गए, क्योंकि रिटायर होने के बाद जो आदमी होता है वो सोचता है थोड़ा बहुत उसने अपने दफ्तर वफ्तर में काम किया हो, इधर उधर काम किया हो, तो उसका मन होता है कि अब जरा एमएलए का चुनाव लड़के देखें, अब जरा काउंसलर का चुनाव लड़के देखें, अब जरा एमपी का चुनाव लड़के देखें। तो यहाँ लोग इकट्ठे होते हैं। ये पूरे भारत में, पूरे भारत की गारंटी है, पूरे भारत में अब तक का सबसे तेजी से और सबसे ज्यादा और सबसे रिलायबल और सबसे अच्छे लोगों का समूह संघ है। <laughs> क्योंकि इसमें जो लोग जुड़ते हैं उनका कोई लालच नहीं होता। वो जुड़ते हैं तो अपने पैसे से जुड़ते हैं, अपने खर्चे से जुड़ते हैं, अपना टाइम खर्च करते हैं और यहाँ से सारी बातें सीखते हैं और लोगों को बताते हैं और जोड़ते हैं। जुड़ना, जोड़ना, जुड़ना, जोड़ना की ये स्थिति हो गई है कि आज के समय अगर आप 2000 लोगों को कॉल करोगे तो अभी क्षमता ऐसी है कि 2000 कॉल, 2000 लोग एक दिन में पूरे देश के कहीं भी पहुँच सकते हैं। ये क्षमता आ गई है और ये क्षमता कम नहीं है। ये क्षमता किसी राजनीतिक पार्टी के पास भी नहीं है कि वो 2000 लोगों को कॉल करके पूरे भारत में कहीं भी पहुँचा दे। ये क्षमता किसी के पास नहीं है। ये क्षमता उन जो लोग, जो अपोनेंट लोग हैं जिन्होंने वमन संघ बना रखा है, उनके पास तो हो सकती है, क्योंकि उनका तो संघ का काम काफी पहले से चल रहा है, पर बाकी किसी के पास नहीं है। तो ये जो क्षमता है, इस क्षमता को देख के कुछ लोग आए, आके उन्होंने अपनी मूछें चमकानी शुरू की, ऊपर करनी शुरू की, उनके माथे पर तो उन्होंने देखा कि यहाँ क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, तो मुआयना किया। तो पहले मीठे बोले, मीठे बोलने के बाद में इसमें घुसे, घुसने के बाद में फिर वो थोड़े से हाथ पैर छटकाए, फिर उन्होंने भाषण भाषण पेलने की कोशिश करी, फिर उसके बाद में उन्होंने अपना हिस्सा मांगने की। हिस्सा क्या चाहिए उनको कि उनको यहाँ स्टूल चाहिए, कुर्सी चाहिए, पद चाहिए, पर यहाँ तो है नहीं। तो लड़ने लगे, झगड़ने लगे कि यहाँ बनाइए, पद बनाइए, पद तो यहाँ बन नहीं सकते। तो फिर जब नहीं कुछ हुआ, नहीं कुछ मिला, तो विरोध में आ गए, क्योंकि ये नहीं कह सकते कि हमको राजनीति करने आए थे, ये नहीं कह सकते कि हम पद प्रतिष्ठा मंच और माला के लिए आए थे, ये नहीं कह सकते कि हम यहाँ जातिवाद का खेल खेलने आए थे, ये नहीं कह सकते कि हम यहाँ पर्ची काटने आए थे, ये नहीं कह सकते कि हम यहाँ केवल या जाति का अभ्यास करने आए थे। तो कहें क्या आखिर? तो उनके अंदर जो गैस और उबाल है वो बढ़ता रहा बढ़ता रहा। और जैसा कि नेचुरल होता है कि जिस आदमी का मन जिस काम में ना लगे, तो आपने वो कहावत सुनी है, नाचना आवे ना और आँगन टेढ़ा। यानी जिसको नाचना नहीं आता वो कहते हैं कि तेरा जो आँगन है, तेरा जो ये फर्श है जिसमें मुझे नाचना है, ये टेढ़ा है भाई, मैं गिर जाऊँगी, मैं गिर जाऊँगा, मैं नहीं नाच रहा इस पे, मैं नहीं नाचूँगी इस पे। तो जिसको नाच नहीं आता वो सौ बात निकालता है। जैसे कहते हैं कि जो नई नई बहू होती है, अगर उसको काम नहीं करना हो तो वो कहती है मैं नहीं जा रही बिटौरा में कंडा लेने के लिए, वहां सांप है। तो जिसको काम नहीं करना होता, बिटौरा वो होता है जिसमें कंडे लगे होते हैं, पुराने गांव की भाषा है, तो वो बिटौरा में सांप बताती है जिसको काम नहीं करना होता। तो वो इसका मतलब यह है कि जिन लोगों को काम नहीं करना, जिन लोगों से बार बार कहा गया कि भाई काम बताओ, काम तुमने किया नहीं किया, ऐसे लोगों को लगा यहाँ तो दाल गलेगी नहीं, पर यहाँ से इज्जत से निकलना चाहिए क्योंकि हम यहाँ से बेइज्जत हुए क्यों जाएं। तो वो यहाँ बेकार की बातें, छोटी मोटी बातें करके झगड़ा करने लगे। पर उनसे हर बार ये पूछा गया, बाबूजी काम कितना किया आपने, काम बताओ संघ को। जो यहाँ ज्यादा बोलता था, ज्यादा रूल नियम की बात करता था, उससे धीरे से पूछ रहे थे, बाबूजी कितना काम किया आपने, काम क्या है, स्पोक है, काम क्या है, टीम इलेवन है, काम क्या है, संगति लगानी है, काम क्या है, गोल्डन रूल बताने हैं, काम क्या है, विचार बताना है, काम क्या है, जोड़ना है। यही तो काम है, जुड़ना है, जोड़ना है, और जो आइडियोलॉजी है, जो समण संघ का विचार है वो बताना है, संघ का विचार बताना है, जुड़ना है, जोड़ना, यही काम है। तो बहुत सारे लोग ब्लेम लगाते हैं, भाई जुड़ जुड़ा के क्या करोगे, जुड़ने जुड़ने की बात करते हो, ये तो बताते नहीं कि जुड़ेंगे क्या। दरअसल वो ये नहीं पूछते कि आप क्यों नहीं बताते, क्योंकि ये तो हमने हर बार बताया है कि जुड़ने के बाद में जितने लोग जुड़ेंगे वो अपना रास्ता खुद निकालेंगे, उनका रास्ता कोई और नहीं निकाल सकता, क्योंकि जो जुड़ेंगे समस्या तो उनकी है। अब समस्या का समाधान तो लिख दूं मैं, समस्या का समाधान तो बता दे कोई और, समस्या का समाधान तो पहले पास करके रख लें कि भाई ये ये करेंगे, और उस समय समस्या कोई और आए तो जो लिखी समस्या, जो बताई समस्या है उस पर समाधान करोगे या जो उस समय होगी उस पर करोगे। जो हमारे प्राकृतिक नियम है वो ये कहते हैं कि रोज की समस्या रोज का समाधान, रोज की समस्या रोज का समाधान। ऐसे कैसे कर लोगे कि एक साल के बाद में कोई समस्या आने वाली है उसका समाधान आज कर लोगे? ये मूर्खों का हिसाब है। आप किसी प्लानिंग के लिए एक छोटा दायरा तो बना सकते हो, एक छोटी बात तो कर सकते हो कि जी हम ऐसे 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 करेंगे, पर उसमें संभावनाएं होती हैं। हम आलू बोएँगे, पर तब बोएँगे कि अगर मौसम ठीक हुआ, जमीन में पानी ठीक हुआ, नमी ठीक हुई, और नहीं हुआ तो क्या करोगे? तो कोई दूसरा प्लान है। तो कितने प्लान बनाओगे? तीन चार पांच। तो उसी समय देख लो कि भाई अब जमीन कैसी है, मिट्टी कैसी है, उसी हिसाब से जो बोना है बो दो।
इसको बोलते हैं कि जैसी समस्या वैसा समाधान कर रहे हैं। और एक खाका जो हम खींचते हैं वो छोटा सा होता है कि जैसे हमको फ़सल बनानी है या आलू बोना है, उसी प्रकार से जैसे यहाँ एक खाका बना लिया हमने, प्लान है। क्या प्लान है कि जब हम इकट्ठे होंगे तब हम नियम बनाएँगे समस्या के ऊपर, तब हम समस्या की बात करेंगे। तो प्लान है ना हमारे पास में, हमारे पास में पूरा प्लान है कि जब पहले हम इकट्ठे होंगे ये प्लान है, और इकट्ठे होने के बाद इकट्ठे हुए लोग जो समस्या उस समय होगी उसका समाधान करेंगे, ये दूसरा प्लान है। तो कौन कहता है कि हमारे पास प्लान नहीं? हमारे पास तो दुनिया का सबसे बेहतरीन प्लान है जो फ्लेक्सिबल है, जो समस्या को समय को देख के तुरंत बदल जाता है, जिसमें कोई रिजिडनेस है ही नहीं, जो कोई ये नहीं कह सकता जी कि आपने तो पहले ये कहा था, अब तो इसमें ये है, अब लड़ते रहो उससे। जो पहले प्लान बनाता है वो कहता जी पहले प्लान में ये था, अब बदल दिया, अब जिसको बहाना लड़ने का चाहिए एक बहाना और मिल गया। दरअसल वो लोग हमसे ये नहीं पूछते कि करोगे क्या, ये तो हम बताते हैं, वो हमसे ये पूछते हैं भाई साहब आपका प्लान क्या है, इसमें प्रधान कौन है, इसमें जनरल सेक्रेटरी कौन है, इसमें कैशियर कौन है, और उनको भी छोड़ो भाई साहब इसमें मैं क्या हूं, मेरा स्टूल कहाँ है, मेरी कुर्सी कहाँ है, मेरा कहाँ लगाओगे, मुझे बताओ मेरा स्थान कहाँ है। ये पूछते हैं लोग, पर घुमा के पूछते हैं, सीधे सीधे नहीं पूछते। सीधे सीधे पूछेंगे तो संघ का जो हर एक संघी है तो जूता निकाल के बरसा देगा कि जब यहाँ पद नहीं, प्रतिष्ठा नहीं, मंच नहीं, माला नहीं, तो तू यहाँ तेरी हिम्मत कैसे हुई और तू यहाँ बोल कैसे रहा है। इसलिए घुमा के पूछते हैं प्लान क्या है, प्लान प्लान बताओ। वो प्लान नहीं पूछते, वो कहते हैं हमारा स्टूल कहाँ लगेगा, हमारी मेज कहाँ लगेगी, हमारी कुर्सी कहाँ लगेगी, वो बताओ हमें क्या मिलेगा। इसी <coughs> मिलने मिलाने में कुर्सी और स्टूल में ही हम बर्बाद हो गए। जब भी चार आदमी इकट्ठे होते हैं पहले वो प्लान बनाते हैं, फिर वो कुर्सी मेज स्टूल बनाते हैं, फिर उन पर बैठ जाते हैं और फिर जिंदगी भर बैठे रहते हैं, उसी में मर जाते हैं बैठ के। और फिर कुछ लोग और प्लान बनाते हैं, फिर वो स्टूल कुर्सी मेज लेके आते हैं, फिर उन पर बैठ जाते हैं। ऐसे ऐसे उनतीस लाख स्टूल कुर्सी लगा के बैठे हुए हैं और कहीं कोई काम नहीं हुआ। आज तक की हिस्ट्री में किसी भी संगठन ने जो उद्देश्य अपने संविधान में लिखे हैं, अगर एक संगठन ये बता दे कि मेरा उद्देश्य सौ परसेंट पूरा हो गया है, समण संघ पर ताला लगा देना आप, गारंटी इस बात की, बहुत एक्सपीरियंस है। एक संगठन नहीं, एक राजनीतिक पार्टी नहीं, एक भिक्षुओं का दल नहीं, एक भिक्षुओं का संघ नहीं, एक बुद्ध की जो जितने बुद्ध के ये दावेदार और भिक्षु जो बनते हैं या जो लोग दीक्षा पे दीक्षा करा रहे हैं कि हम ऐसा कर देंगे वैसे कर देंगे, एक अपने उद्देश्य के लिए कामयाब नहीं हुआ और ना हो सकता है। टुकड़े कभी घर नहीं बनते। अगर आप ईंटें बिखेर दो किसी घर की चारों तरफ और रोड़ी बदरपुर बिखेर दो, उसकी चौखट पौखट निकाल के दरवाजे दरवाजे फेंक दो, तो वो घर नहीं होता। घर जब होता है जब ये सारे जुड़ जाएं और जुड़ के इनकी साफ सफाई मजबूती से हवा पानी इनका होता रहे, तब घर बनता है।
तो जो ये बिखरे उनतीस लाख ईंट हैं, टुकड़े हैं, रोड़े हैं, रद्दड़ हैं, ये कोई घर है क्या? ये तो कचड़ा है, इसको तो मलबा बोलते हैं, इसको तो डेब्रिज बोलते हैं इसको तो। ये कहाँ से वो कहलाएँ घर? और ये पट्टे ऐसे हमारे जो उस्ताद हैं, ये उसी को घर कहते हैं। एक ईंट कहीं पड़ी हो तो उनतीस लाख में तो कहते हैं मेरा ही घर है, मेरा ही संगठन है, इसी में आ जाओ सारे। अरे एक ईंट में कैसे सारे आ जाओगे भाई? जो चौखट पड़ी है कहीं, वो चौखट कहते हैं जी मैं ही घर हूँ, इस चौखट में से कैसे कर लोगे? टुकड़े टुकड़े हुई पड़ी है चौखट, कैसे कर लोगे? ये छोटी सी बात समझ में नहीं आती कि टुकड़ों को घर नहीं बोलते, टुकड़ों को मकान नहीं बोलते, इन सबसे मिलके बनता है। तो ये कवायद हमने शुरू की तो हमको ये 2020 में समझ में आ गया था कि हमें सब लोगों से बात करनी पड़ेगी, क्योंकि नेता तो कभी नहीं इकट्ठा होगा। तो अभी जो विरोध आ रहा है वो दो दो तरफ़ से आया है। एक तरफ़ का लगभग ढीला पड़ने वाला है, यहाँ से जो कुछ लोग हैं जो शुरू में जिनकी भर्ती यहाँ हुई और जो सीधे चले आए अपनी मूछ पहना के, अपनी जीप पहना के, और जो क्या बोलते हैं यहाँ राजनीति और पद प्रतिष्ठा मंच माला पैसे के चक्कर में आए, कई लोगों ने ट्राई किया। एक तो आया जो उसने ये कहा जी कि मैं ऐसे ऐसे करके कोऑपरेटिव बैंक और कोऑपरेटिव चीज बनाऊँगा, और दो लोगों ने, और वो दो लोग जिनके क्या बोलते हैं बैंक अकाउंट करप्ट हैं, जिनके जो क्या बोलते हैं वो डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड ब्लॉक पड़े हुए हैं बैंकों में कर्ज कर्ज की वजह से, वो दो लोग या फाइनेंस का बनाने के आए, वो तो हम निगाह रखते हैं पूरी पूरी, और उन्होंने बिना हाउस की इजाजत लिए अनाउंस कर दिया कि जी एक लाख जमा करो, पचास हजार जमा करो, ये जमा करो। इमरजेंसी मीटिंग हुई, उस दिन के बाद से ये हुआ कि यहाँ पैसे की बात नहीं होगी। बड़ी मुश्किल से संघ को बचाया भाई, और वो लोग कहीं और लगे, तो उनको तो पैसा चाहिए, उनको पैसा खर्च करने की आदत है, तो वो कहीं और लगे हैं। अब वहां वो लोगों को पहिया घुमा रहे हैं, मेरा ये एनजीओ है, मेरा ये फलाना बैंक है, मेरा ये सिस्टम है, सिस्टम है। अब जिसके पास पैसा है फंसना चाहे फंसे, हम सबकी गारंटी नहीं ले सकते, पर संघ की गारंटी तो लेनी पड़ेगी ना। संघ की गारंटी इसलिए पड़ेगी क्योंकि हम भी संघी हैं। अगर हमारा संघ लुटेगा तो हम भी तो लुटेंगे, अगर हमारा परिवार टूटेगा तो हम भी तो टूटेंगे, अगर हमारे घर में आग लगेगी तो हम भी तो मरेंगे। इसलिए संघ की तो गारंटी है, पर सबकी गारंटी नहीं ले सकते। तो एक यहाँ आया, वो सीधा सीधा आया और उसने कहा जी राजनीति के बिना कुछ नहीं हो सकता। हमने पूछा भाई तू कौन है, क्या है? कह रहा जी मैं फलाने लखनऊ की पार्टी का जनरल सेक्रेटरी हूँ। तो भाई जनरल सेक्रेटरी है तो वहां बात नहीं बनी, तो यहाँ लोगों का क्या करेगा? क्या जी राजनीति, तो भाई राजनीति के लिए कौन मना कर रहा है? तू वहां का जनरल सेक्रेटरी, तू राजनीति कर ले, यहाँ क्या करेगा आके? पर उसको राजनीति यहाँ करनी है क्योंकि उसको यहाँ 200 आदमी दिखाई देता है, 300 आदमी दिखाई देता है, 1000 आदमी दिखाई देता है। तो वही वहां तेरे पास इतने आदमी भी नहीं है, तू कैसी राजनीति करना है और तू बड़ा पद बता रहा है। ये घोलमाल इसलिए है क्योंकि हमारे सीधे साधे लोग पूछते नहीं, वो सवाल जवाब करते नहीं, भाई तू कौन बंदा है, क्या बंदा है, क्या तेरी राजनीति है, कौन सा तू करेगा, कौन सा पैसा है, कौन सा फाइनेंस है, कौन सा मंच है, कौन सी माला है। एक व्यक्ति यहाँ आया, उसने कहा जी मुझसे पैसा ले लो, बड़ा पावरफुल, देश विदेश में कहीं रहने वाला। हमने कहा पैसे तो यहाँ से लिए नहीं जाते। कह रहा जी मैं बहुत देर तक बोलना चाहता हूँ। भाई बहुत देर तक कैसे बोल सकता है? यहाँ तो चाहे देसी है चाहे विदेशी है चाहे गांव का है, बराबर है।
दस आदमी होंगे, दो मिनट मिलेगा बोलने के लिए, पर बोलेगा भी विचार के ऊपर। मैं मैं नहीं कर सकता, मेरा मेरा नहीं कर सकता, अपना कोई विचार नहीं दे सकता, सिर्फ़ जुड़ने और जोड़ने का विचार दे सकता है। तो इतने सारे लॉक लग गए तो मैं कह रहा जी ये तो ठीक नहीं है सिस्टम। भाई ठीक क्या नहीं है सिस्टम? तेरे को बोलने के लिए हमने मना नहीं किया, पैसा हमको तेरा चाहिए नहीं, मंचमाला यहाँ है नहीं, अब यहाँ कोई विदेशी हो या देसी हो उसको हम बराबर मानते हैं, इसमें क्या बुरा करते हैं भाई? ये हर तरह के लोग यहाँ आ रहे हैं, हर तरह के लोग जा रहे हैं, पर अब थोड़ा सेटलमेंट हो गया है। सेटलमेंट इसलिए हो गया है कि संघ अब परिपक्व हो गया है और अपने रास्ते पर बढ़ रहा है। तो इकतीस जुलाई को मीटिंग है, इकतीस जुलाई को गढ़ मुक्तेश्वर में सब महिलाएँ आ रही हैं, उनकी महिला संगति है, महिला संगति भी होगी, पर पुरुष के जाने का कोई बंधन नहीं है भाई। जितनी महिला है उतने पुरुष आ सकते हैं, उससे ज़्यादा भी आ सकते हैं, उससे कम भी आ सकते हैं। वहाँ झूले पड़ेंगे तो वो महिलाओं के लिए पड़ेंगे, पर पुरुष के लिए भी जो मेल है उसके लिए, नर के लिए भी झूला होगा, वो भी झूल सकता है। यहाँ कोई भेदभाव तो है नहीं। तो इसलिए क्योंकि उस दिन तीज भी पड़ रही है, जिस दिन मीटिंग रखी है उस दिन तीज भी पड़ रही है, तो गंगा का घाट होगा, बढ़िया वहाँ खाना वाना होगा और सब अपना आधा आधा किलो घेवर लेके आएँगे, बढ़िया वाला बढ़िया वाला घेवर लेके आना है, क्योंकि घेवर वहाँ मिक्स होगा तो किसी का घेवर खराब होगा तो ऐसा ना हो कि सबका स्वाद खराब हो जाए, आधा आधा किलो लेके आना है। तो वहाँ घेवर मिलके खाएँगे, बच्चे वहाँ मौज करेंगे, वहाँ गाने वहाँ गाने वाने का संगीत का भी कार्यक्रम रखा है, और हो सकता है कि वहाँ पर महिलाओं की डिमांड पर मेहंदी वाले भी आ जाएँ। ऑन पेमेंट होगा, जिसको मेहंदी वेहंदी लगवानी लगवा ले, खुशी की बात है, <coughs> कोई समस्या नहीं है, वो इंतजाम वहाँ हो रहा है। और 24 जुलाई को उससे पहले जो मीटिंग है वो आपकी मीटिंग ऐतिहासिक मीटिंग हो रही है, जो आपकी यमुना नगर में है। यमुना नगर की इसलिए ऐतिहासिक मीटिंग है क्योंकि यमुना नगर में वो है टोपरा, वहाँ पर भगवान बुद्ध का धम्म चक्र बहुत बड़ा लगा हुआ है और वहाँ पे यमुना नगर के अंदर एक बहुत बड़ा स्तूप भी है, चनेटी बोलते हैं जिसको, और वो देखने लायक है, और बराबर में यमुना बहती है, इसलिए वहाँ भी पिकनिक जैसा माहौल रहेगा, संगति की संगति होगी, बहुत सारे लोग होंगे, अपना अपना खाना लेके लेके जाएँगे और वहाँ पर संगति करेंगे, और बाकी वहाँ टोपरा में जाएँगे, और जो लोग यमुना किनारे जाना चाहे वो घाट पर जा सकते हैं। तो वहाँ के लिए आप तैयार रहो चौबीस जुलाई के लिए, और पूरी मौज मस्ती फुल रहेगी। बाकी इसके अलावा जो संगति है वो लगातार लगातार चल रही हैं, और आने वाली जो संगति है वो बड़ी मजेदार हैं। और 16 अक्टूबर की जो संगति है वो लगभग तय हो गई है, जो लखनऊ की है। लखनऊ की संगति अब तक की सारी संगतियों में सबसे बड़ी रहेगी। उनकी जो तैयारी है वो 2000 आदमियों की है, और वहाँ पर जो उन्होंने जगह चूज की है वो बहुत बढ़िया की है। चैम्सफोर्ड चांसलर चांसलर क्लब है, चांसलर क्लब के अंदर वो मीटिंग होगी। उसमें दो सौ रुपये का खर्चा पास हुआ है। आपने दो सौ रुपये सिर्फ खाने के, चाय नाश्ते के वहाँ देने हैं एक बंदे ने। वो चाय नाश्ता खाना उन्हीं की तरफ से है जो क्लब है, और उस क्लब के अंदर बहुत आलीशान क्लब है वो, उसमें हम सारे लोग जाएँगे लखनऊ में। जिनको लखनऊ घूमना है अक्टूबर के दिनों में वो लखनऊ घूमे, एक दिन पहले पहुँच जाएँ। कुछ वहाँ रुकने की जो स्थिति है वो कुछ ऐसी है जो लोग घरों में रुकवाएँगे, जो होटलों में रुकना चाहे होटलों में रुकें। कुछ लोग ऐसे हैं जो नहीं रुकना चाहते, वो दिल्ली से जो जाएँगे, लखनऊ एक्सप्रेस शाम को चलती है, सुबह आपको पहुँचा देगी। आप किसी के भी रूम में, होटल में अपना चेंज कर लें कपड़ा वगैरह, बातचीत करके जाएँ कौन कौन होटल में रुका हुआ है, और वहाँ से संगति को अटेंड करके शाम को फिर लखनऊ मेल से वापस आ जाएँ। तो इसके लिए लखनऊ की जो ट्रेन है उसको बुक करा लें अभी से ही, क्योंकि लखनऊ की जो ट्रेन है बुक करा लेंगे तो, और जत्थे में कराएँ पूरे में। वो मीटिंग जो पास हुई है हाउस से वो चिकित्सक खास है, यानी उसमें मेडिकल के जो डॉक्टर हैं और जो पैरामेडिकल के लोग हैं उनकी संख्या स्पेशली ज्यादा रहेगी। पर इस बार हमारा कंपटीशन रहेगा नॉन मेडिकल और मेडिकल से। इस बार हम कोशिश करेंगे कि नॉन मेडिकल के लोग ज्यादा हों, क्योंकि ये नाम चिकित्सक खास जरूर है, इसलिए क्योंकि चिकित्सक की जो रेपुटेशन है वो बहुत अच्छी है और बड़े मेहनत कर रहे हैं। पर हम सारे के सारे ही चिकित्सक के परिवार के हैं, तो अपने परिवार के साथ सबके साथ जाना है, चाहे वो इंजीनियर है, चाहे डॉक्टर है, चाहे वो क्लर्क है, चाहे किसान है या मजदूर है, पर दो सौ रुपये देने हैं अपने खाने के, और भरपेट खाना वहाँ खाइए। वहाँ दाल चावल रोटी सब्जी रायता और एक मिठाई है, बाकी चाय नाश्ता है जो वहाँ मिलेगा। और वो रिजॉर्ट्स है बहुत बढ़िया है, तो इसलिए वहाँ खाने वाने का वेटर वगैरह सब मिलते हैं, कोई ऐसा नहीं है। बढ़िया मौसम होगा, आप अपना फर्स्ट क्लास कपड़ा अपडेट पहन के तैयार करके रखें, अपनी बुकिंग पहले करा दें। जो टिकट पहले बुक करा देंगे वो सस्ती मिलती है, बाद में टिकट महँगी मिलती है। तो नागपुर की संगति आ रही है, नागपुर की संगति की डेट आने वाली है, जो पांच हजार लोगों की संगति नागपुर में होगी उसकी डेट आने वाली है। और लखनऊ और जो मुंबई की संगति है उसके लिए कटके सर जाने वाले हैं चौदह पंद्रह तारीख को, क्योंकि अभी वो ऑफिस में बिजी हैं, सात आठ दिन का काम है। उसके बाद में जो मुंबई की डेट है वो फिक्स होकर आ जाएगी, वहां दस हजार की संगति लगेगी। इसके अलावा बहादुरगढ़ की मीटिंग है, वो इस संडे को होनी थी, पर अगले संडे को आपको डेट आ जाएगी। बहादुरगढ़ में एक हजार आदमियों की संगति की बात है। और दिल्ली में हर हफ्ते संगति चल रही है। दिल्ली में जल्दी ही एक बड़ी संगति करेंगे और दो हजार फरवरी दो हज़ार तेईस के लिए जो संगति होने वाली है वो लगभग दस हजार की रहेगी। उसके लिए हम सबकी जिम्मेदारी बहुत ज्यादा है, तो उसमें अभी हम पैसा इकट्ठा कर रहे हैं। तीन लाख रुपए करीब हमें इकट्ठा करना, जो रिफंडेबल है। रिफंडेबल का मतलब यह है कि हम एडवांस में पैसा देते हैं और हॉल बुक करा लेते हैं, और जब सब लोग अपना पैसा जमा करते हैं तो वो सब लोगों का वापस कर देते हैं। पिछली संगति जो हुई थी <clears throat> पंद्रह मई को, उसमें जिस जिसका भी हमने पैसा लिया था वो सबके हमने वापस कर दिए हैं। तो वो पैसे आए तो पैसे वापस हो गए। इसलिए रिफंडेबल पैसे में सौ लोगों को चूज किया जा रहा है, सौ लोगों को तैयार किया जा रहा है कि भाई सौ लोग देंगे और वो दिल्ली और आसपास के हो तो बेहतर है। तीन तीन हजार रुपए दे रहे हैं, वो एक तीन लाख रुपए जमा हो जाएंगे, वहां हम जमा कर देंगे। उसके बाद जब पैसा आएगा तो उनका वापस होता चला जाएगा। जो लोग तीन तीन हजार रुपए जमा कराना चाहें वो करा सकते हैं। इसके अलावा भी मीटिंग हो रही है, जो योगेंद्र सर है उनके पास पूरा खाका है, वो डालते रहते हैं कहाँ कहाँ हो रही है, क्योंकि एक संगति जो और बड़ी होनी है वो संगति हमारी तेईस की तेईस सितंबर की है, जब बाबा साहब का संकल्प दिवस है, वो बड़ा ऐतिहासिक है। उसमें अस्सी लोगों ने अब तक ट्रेन की टिकट बुक करा ली है। जो लोग जाना चाहते हैं वो ट्रेन की टिकट बुक करा लें। अभी तो एसी थर्ड और एसी टू और शायद सेकंड में भी और स्लीपर क्लास में मिल रही है, बाद में दिक्कत हो जाएगी। तो अस्सी लोगों का वहाँ रिजर्वेशन हो गया है। अगले एक आध हफ़्ते में सौ तक हो जाएगा, उसके बाद फिर आसपास के लोग कराएँगे तो हमारे ख्याल में वो दो सौ से लेके और ढाई सौ लोग हम यहाँ से जाएँगे। वो गुजरात वाले उसकी तैयारी कर रहे हैं। ये सारा काम सारा काम सारा काम सारा काम चल रहा है, पर इस साल संगतियाँ बहुत लगेंगी। बहुत इसलिए लगेंगी क्योंकि बिजनौर की संगति भी तय हो गई है। बिजनौर की संगति दो बार पोस्टपोन हो गई। एक बार वहाँ पुलिस वालों ने मना कर दिया, धारा एक सौ चौवालीस लग गई और एक बार वो दिन कुछ ऐसा पड़ गया, उस दिन नहीं हो पाई। तो उनकी संगति बहुत अच्छी है, डेट मुझे याद नहीं है, शायद नवंबर में रखी है उन्होंने। वो संगति बहुत लाजवाब रही क्योंकि वो गंगा के पार है। गंगा हम पार करेंगे, गंगा का घाट आएगा तो वो जगह बहुत अच्छी है, पूरा बहुत बढ़िया होगा। तो ये सारे कार्यक्रम लगातार लगातार लग रहे हैं। इस बीच में मुरादाबाद की संगति भी आने वाली है, अमरोहा की संगति आने वाली है, बुलंदशहर की संगति आने वाली है। ये सारी संगतियाँ लगातार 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 आने वाली हैं और ये बढ़ेंगी और महाराष्ट्र के हर ज़िले की संगति आपको अक्टूबर के बाद में दिखाई देगी। तो ये जो सारा काम चल रहा है जुड़ने और जोड़ने का, इसकी स्पीड बढ़ गई है, काम बढ़ गया है। इस काम बढ़ने में, इस काम को मैनेज करने के लिए अब टीमें बनने लगी हैं। कोई व्यक्ति अगर ऐसा इच्छुक हो कि जो इस टीम में शामिल होना चाहता है मैनेजमेंट की में, तो उसकी टर्म्स कंडीशन है, वो अपना चैट में नाम छोड़ दे या मुझे फ़ोन कर ले, तो हम इसकी कमेटियाँ बनानी शुरू कर रहे हैं ताकि ये मैनेजमेंट आसानी से, क्योंकि अब काम बड़ा हो रहा है, काम बड़ा हो रहा है तो अब मैनेजर भी यानी उपट्ठाक भी हमको ज़्यादा चाहिए, सेवक भी ज़्यादा चाहिए जो ज़्यादा अच्छी तरह से काम को करा सकें। ये काम इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है, हकीकत यह है कि यहाँ जितने काम करने वाले हैं वो कम पड़ रहे हैं और काम करने वालों की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि जब तक काम करने वाले बढ़ेंगे नहीं तब तक काम को संभालेंगे कैसे? क्योंकि काम की देखभाल नहीं होगी तो काम बिखर जाएगा, काम बिखर जाएगा तो फिर वो किसी फ़ायदे का रहेगा। बिखरी हुई चीज़ एक फेल, एक से, एक सेब के पेड़ पर बहुत सारे सेब आए, पर अगर वो गिर के बिखर जाएँ, सड़ जाएँ तो उनका क्या फ़ायदा, क्या फ़ायदा जो पेड़ ने इतनी मेहनत की। इसलिए उन सेबों को समेटना है, उनको अच्छी तरह रखना है। किसी का कुछ का मुरब्बा बना के आगे तक काम आएगा, किसी का जूस खाना है, किसी को ताज़ा खाना है, किसी की सब्ज़ी बनानी है, तो सेब सारे काम आने चाहिए, हर व्यक्ति तक सेब पहुँचने चाहिए, तब सेबों का फ़ायदा है। इसलिए जो हम मेहनत कर रहे हैं, सब लोग मिलकर मेहनत कर रहे हैं, उस मेहनत को हमको इकट्ठा भी करना है, रेगुलेट भी करना है, तब हमें उसका फ़ायदा है। इसलिए हम सारे लोग यहाँ इकट्ठे हो रहे हैं और हमारा एक काम है इकट्ठे होने का। जो नए लोग आज यहाँ आए हुए हैं वो इस बात को ध्यान दें कि ये संघ है, ये संगठन नहीं है। संघ में और संगठन में जमीन आसमान का अंतर होता है। आप थोड़ा सा ये समझ सकते हैं कि पूरी दुनिया में संघ जो होता है वो एक हो पाता है, एक समुदाय का या एक जेंट्री का या एक लोगों का। तो हम सारे समण हैं तो समणों का एक संघ है। इसके विपरीत भी लोगों ने संघ बना रखा है जिसको वमन संघ बोलते हैं। वमन संघ की खास बात यह है कि वो आज की डेट में पावर में है, सत्ता में है, पैसे उसके पास हैं, कोठी बंगले उसके पास है, ज़मीन जायदाद उसके पास है, देश विदेश में नौकरियाँ उसके पास हैं, सारी चीज़ उसके पास है, उनकी संख्या कम है। पर समण ने अपने संघ के बारे में कभी होश नहीं लिया, अब उनको होश आया है।
तो जैसे जैसे हम इकट्ठे होते चले जाएँगे वैसे वैसे सारी चीजें हमें भी मिलनी शुरू हो जाएँगी। तो लोग कहते हैं जी ऐसे कैसे मिल जाएँगी? अरे भाई ऐसे इसलिए मिल जाएँगी क्योंकि जिसकी जितनी संख्या भारी, ले जाओ अपनी हिस्सेदारी। तो लोग कहते हैं हम तो इतने सारे हैं। भाई आप इतने सारे हो, स्कैटर्ड हो, बिखरे हुए हो, अगर सेब एक पेड़ पर आए और वो इकट्ठे ना हो तो उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, और अगर सौ सेब भी हों और एक साथ इकट्ठे हों तो उनकी वैल्यू होती है। तो इकट्ठे होने में जान बसती है। जो जंगल के अंदर हिरन होते हैं वो बेशक कमजोर है, पर वो इकट्ठे रहते हैं, झुंड में रहते हैं, तो उनका शिकार नहीं होता। शिकार उसी हिरन का होता है जो हिरन झुंड से अलग हो जाता है, संघ से अलग हो जाता है। और तो और जो शेर होते हैं वो कितने ही खूंखार जानवर हों, पर अगर शेर भी अकेला घूमता है जंगल में तो उसका भी कुत्ते मिलकर शिकार कर देते हैं, क्योंकि कुत्ते झुंड में होते हैं। इसलिए आप ये समझो कि भाई कुत्ते झुंड में हैं और वो शिकार कर रहे हैं और शेर मस्त होकर अकेले घूम रहे हैं। अरे भाई शेरों अकेले मत घूमो, सारे इकट्ठे हो जाओ, शिकारी हो जाओगे, फिर किसी कुत्ते पुत्ते की औकात नहीं है कि जो आपको कुछ कर सके। फिर कुत्ते आपके बचे हुए मांस पर जिंदा रहेंगे, शेरों के बचे हुए मांस पे गीदड़ और कुत्ते जिंदा रहते हैं, कुत्तों के मांस पर नहीं रहते हैं। इसलिए शिकारी बनना है, शेर बनना है, पर शेर इकट्ठे होके बनना है। अलग वाला शेर जो कोई मुंह छुपर करके घूमता है, कोई जातिगत अपना संगठन बना के शेर घूमता है, कोई अलग संगठन बना के घूमता है, कोई मठ अलग लेके शेर बना घूम रहा है, कोई भिक्खु अलग ये कहता है कि मैं शेर हूं पर अकेला ही घूम रहा है। भाई सारे तुम शेर तो हो, इसमें तो कोई शक नहीं है, क्योंकि पुराने शेर हो, कहना पड़ेगा, मानना पड़ेगा, सम्राट अशोक के समय के शेर हो, पर अलग अलग शेरों के तो शिकार ही होते हैं भाई। इसलिए इकट्ठे हो जाओ, सिर्फ इकट्ठा होना है, चाहे पढ़े लिखे हो या नहीं हो, चाहे अनपढ़ हो, चाहे इंटेलेक्चुअल हो, चाहे नौकरी पेशा हो, चाहे रिक्शे वाले हो, चाहे भूखे हो, चाहे नंगे हो, चाहे पैसे वाले हो, चाहे काले हो, चाहे गोरे हो, चाहे छोटे हो, चाहे मोटे हो, चाहे बीमार हो, चाहे बूढ़े हो, चाहे औरत हो, चाहे बच्चे हो, कितने भी प्रकार के हो आप, बस आपको इकट्ठा होना है, यही काम करना है। सारी चीज बेकार है, इकट्ठा होना कामयाब है। जो इकट्ठे हो जाते हैं, हिरन कहीं कोई पढ़े लिखे नहीं होते, कोई पीएचडी नहीं होते, हिरन कोई कपड़े नहीं पहनते, हिरन कोई रसोई में नहीं जाते, हिरन कोई किताब नहीं पढ़ते, हिरन के अंदर कोई जातियां नहीं है, हिरन कोई डॉक्टर नहीं, हिरन कोई इंजीनियर नहीं, हिरन कोई पीएचडी नहीं, हिरन कोई आईएएस नहीं, हिरन कोई आईपीएस नहीं, हिरन कोई नेता नहीं, हिरन कोई मंत्री नहीं, हिरन कोई एमएलए नहीं, कोई कुछ नहीं होते, हिरन सिर्फ जानवर होते हैं। पर उन्हें भी इतना ज्ञान है कि अगर इकट्ठे रहेंगे तो शेरों से बचे रहेंगे। और यहाँ जो लोग अपने आप को बुद्धिजीवी कहते हैं और बाबा साहब का बेटा और बुद्ध का बेटा और अनुयायी और सबसे बड़ा जानकार और सबसे बड़ा संगठन का पंथी और फलाना और ढिलाना, और इकट्ठा होना नहीं आया तो हिरन से भी ज्यादा बेकार है, कोई फायदा नहीं, जानवर से भी ज्यादा बदतर है। इसलिए भाई जानवर से ज्यादा बदतर से निकल आओ, सिर्फ इकट्ठे होना, और इकट्ठे होने के लिए संघ से बेहतर जगह नहीं मिलेगी कोई भी।
ये दस गोल्डन रूल्स हर आदमी को बताओ, हर आदमी को सुनाओ। यहाँ जो कहा जाता है, जो लिखा जाता है, जो बताया जाता है, वही होता है। एक बार आके चेक करो, एक बार आके देखो कि जुड़ने में कितना मज़ा है और जुड़ने में कितनी शक्ति है और संगे शक्ति होती है। जो जो लोग अपने संघ को नमन करते हैं, उन्हें दुनिया में कोई नहीं हरा सकता। जो अपने संघ को सलाम करते हैं, उन्हें कोई नहीं हरा सकता। मुसलमान अपने संघ में रहते हैं और संघ को सलाम करते रहते हैं, उन्हें दुनिया की कोई ताकत नहीं हरा सकती, जो लोग संघ में रहते हैं। <coughs> छो, छोटी सी बात है, जो जीतेगा, जो जुड़ेगा वो जीतेगा और जो अलग रहेगा वो हारेगा, ये निश्चित है। इसलिए संगठन हारेंगे ही हारेंगे और संघ जीतेगा ही जीतेगा, इसको अपने मन में बिठा लो। इसलिए जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है और कुछ नहीं। और जो जुड़ने जुड़ने के बीच में आए उसको जम के सुनाना है, जम के भगाना है, जम के लताड़ना है, क्योंकि जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। जब जब जुड़े हैं जब जब जीते हैं, जहाँ जहाँ जुड़े हैं वहाँ वहाँ जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं, और जितने जितने जुड़े हैं उतने उतने जीते जीते हैं। और हम पहले भी जुड़े थे, पहले भी जीते थे और फिर जुड़ रहे हैं, फिर जीतेंगे। संघ को नमन, संघ को सलाम। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi धम्मं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi धम्मं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi सङ्घं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।